ये आकाशवाणी है। अब आप हरि संधु से समाचार सुनिए। राज्यसभा ने अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों को सरकारी नौकरियों में पदोन्नति में आरक्षण देने संबंधी 117वां संविधान संशोधन विधेयक भारी बहुमत से पारित कर दिया है। 206 सदस्यों ने पक्ष में मतदान किया, जबकि 10 ने इसके विरोध में मत दिया। विधेयक पारित करने के लिए सदन के कुल सदस्यों के बहुमत तथा उपस्थित सदस्यों के दो तिहाई बहुमत की ज़रूरत थी। कार्मिक राज्य मंत्री वी नारायण स्वामी ने विधेयक पर चर्चा का जवाब देते हुए कहा कि यूपीए सरकार अनुसूचित जातियों और जनजातियों को पदोन्नति देने के लिए प्रतिबद्ध है और इस मुद्दे पर अधिकतर राजनीतिक दल समान राय रखते हैं। पदोन्नति में आरक्षण संबंधी इस विधेयक को अभी लोकसभा की मंजूरी मिलना बाकी है। गुजरात और हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव की मतगणना बृहस्पतिवार को होगी। गुजरात में सभी एक सीटों की मतगणना ज़्यादातर जिला मुख्यालयों में एक ही जगह पर होगी, लेकिन बड़ोदरा, अहमदाबाद और सूरत जैसे कुछ जिलों में एक से ज़्यादा जगहों पर मतगणना की जाएगी। निर्वाचन आयोग के पर्यवेक्षकों को वोटों की गिनती के दौरान मतगणना केंद्रों पर मौजूद रहने का निर्देश दिया गया है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि वोटों की गिनती के सभी प्रबंध पूरे कर लिए गए हैं। स्ट्रांग रूम में रखी गई वोटिंग मशीनें केंद्रीय अर्धसैनिक बलों की निगरानी में हैं। इन मशीनों को मतगणना एजेंटों की मौजूदगी में स्ट्रांग रूम से बाहर लाया जाएगा। उधर हिमाचल प्रदेश में भी सभी अड़सठ सीटों की मतगणना के लिए व्यापक प्रबंध किए गए हैं। राष्ट्रीय जाँच एजेंसी एनआईए ने 2007 के समझौता एक्सप्रेस विस्फोट मामले के एक प्रमुख संदिग्ध धान सिंह को मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश सीमा पर चित्रकूट से गिरफ़्तार किया है। उसके 2008 के मालेगांव विस्फोट मामले में भी शामिल होने का संदेह है। एनआईए ने बताया कि धान सिंह को चित्रकूट में स्वामी के नाम से जाना जाता है। इससे पहले एनआईए समझौता एक्सप्रेस में एक विस्फोट की साजिश के सिलसिले में 15 दिसंबर को मध्य प्रदेश में उज्जैन से राजेंद्र चौधरी को गिरफ़्तार किया गया था। चौधरी को हरियाणा में पंचकुला में मामले की सुनवाई कर रही अदालत ने 12 दिन की हिरासत में भेज दिया है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री किरण कुमार रेड्डी ने हैदराबाद के बेगमपेट हवाई अड्डे पर कल रात भीषण आग लग जाने की घटना की जाँच, अपराध जाँच विभाग की अपराध शाखा सीबीसीआईडी से कराने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने घटना पर चिंता व्यक्त की है और मुख्य सचिव को घटना की तुरंत रिपोर्ट देने को कहा है। कल रात साढ़े ग्यारह बजे हवाई अड्डे के हैंगर में लगी आग में दो चार्टर्ड विमान और एक हेलीकॉप्टर जलकर खाक हो गया। सात दमकल गाड़ियों ने काफ़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया गया है। बेगमपेट हवाई अड्डे का इस्तेमाल आमतौर पर अति विशिष्ट व्यक्तियों के विमानों के उतरने के लिए किया जाता है। आज अल्पसंख्यक अधिकार दिवस है। अल्पसंख्यकों के अधिकारों को आगे बढ़ाने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने 18 दिसंबर उन्नीस को राष्ट्रीय, जातीय, धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों के अधिकारों की घोषणा जारी की थी। भारत में इस अवसर पर अनेक कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं। भारतीय open grand prix gold badminton tournament आज से उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में शुरू हो रहा है। भारत की साइना नेहवाल को महिला सिंगल्स वर्ग में प्रथम वरीयता दी गई है। पूर्व विश्व चैंपियन इंडोनेशिया के तौफीक हिदायत पुरुष सिंगल्स में पहले नंबर पर हैं। छह दिन के इस टूर्नामेंट में भारत के पी कश्यप, अजय जयराम, सौरभ वर्मा, पीवी सिंधु और अश्विनी पोन्नप्पा जैसे स्टार खिलाड़ियों का प्रदर्शन देखने को मिलेगा। बारह देशों के डेढ़ सौ खिलाड़ी इस प्रतियोगिता में भाग ले रहे हैं। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।